धार्मिक स्थरों पर अवैद रूप से लगाए गए लाउट स्पिकर पर सरकार सकत है ग्रिया विभागी समिक्षा बैठक में सीम योगी ने दो टूक शब्दों में अवैद लाउट स्पिकर हटाने के नर्देश दिये सीम योगी के नर्देश के बाद पर शासन तेजी से धार्मिक स्थरों से लाउट स्पिकर हटाने में जुटा हुआ है हालांकि जैसे जैसे धार्मिक स्थलों से लाउड स्पिकर हटाने की स्पीड बढ़ रही है कड रवाई के विरूद में उठते सुर और उचे होने रही मस्जिद की मीनार पर मंदिर की दिवार पर लगे लाउड स्पिकर की आवाज अब सुनाई नहीं देगी सीम योगी के निर्देश के बाद धार्मिक स्थलों पर बिना इजाजत लगाए गए लाउड स्पिकर्स हटाए जा रहे हैं इससे पहले बुधवार को ग्रिविभाद की समिक्षा बैठक में सीम योगी ने साफ लबजों में कहा हाल के दिनों में जन पदिये दोरों के समय मैंने अनुभो किया है कि कुछ जिलों में पुनह लाउड स्पिकर्स लगाए जा रहे हैं ये स्विकारे नहीं है ततकाल संपर्क संबाद कर आदर्श थित बनाई जाए सीम योगी के इसी निर्देश के बाद घाजियाबाद से घाजी पुर्तक पुलिस एक्शन में है प्रशासन अवैद रूप से लगे लाउड स्पिकर्स हटा रहा है जबके उन धार्मी कस्थलों पर जहां लाउड स्पिकर लगाने की इजासत ली गई है उन्हें लाउड स्पिकर्स की आवाज निर्धारित पैमाने के हिसाब से रखने की हिदायत दी जा रही है अब तक कौशामबी समय कई जिलों से मस्जिद और मंदिरों से लाउड स्पिकर्स हटाने की तस्वीरें सामने आई है फिल्ड के अधिकारियों साथ हुई बैठक में मुख्यमंत्री ने कहा कि इससे पहले जब ये आदेश दिये गए थे तब सभी लोगों ने खुद धर्मिस्थलों से लाउड स्पिकर्स हटाये थे पिछले दिनों में जब वो अलग अलग जिलों में दोरे पर गए तो देखा कि कुछ जिलों में एक बार फिर से धर्मिस्थलों पर लाउड स्पिकर्स लगने शुरू हो गए हैं और मन्दिरों ने तो कोई कहा नहीं कुछ हो फिकार लिया लेकिन मजजिदों के घटने के बाद कई ब्यान लोगों ने दी यह लेकिन मोदी जी ने सब का साथ सब का विकास के तहट मसजि और मन्दिर कहीं भी हो उसका समान रुप से पलन किया फिलहाल उन सभी धार्मिक स्थलों की पहचान की जा रही है जहां बिना इजासर लाउड स्पीकर लगाए गए हैं एबीपी गंगा के लिए फ्यूर रिबोर्ट एबीपी गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी